नमस्कार दोस्तो आप सभी का बहुत स्वागत है दोस्तो लोंग को बहुत ही पवित्र माना जाता है पूजा पाठ तंत्र मंत्र जोतिश विद्या या फिर खाने का कोई काम हो उसमें लोंग का उपयोग बहुत महत्वपूर्ण होता है लोंग का प्रयोग स्वास्त और स्व लगी लोंग को जोतिशी उपाय के साथ साथ तंत्र मंत्र में भी सामिल किया जाता है क्योंकि दोस्तों लोंग को उर्जा का वाहक माना जाता है आपकी किस्मत को बदलने और आपके सपनों को पूरा करने के लिए आप लोंग का इस्तमाल कर सकते हैं इसलिए अगर आप चाहे तो आज की इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखें, ताकि आपको लोंग के जो पुराने जमाने में टोटके किये जाते थे, जिने करके हर को व्यक्ति, एक सुक सम्रिज जिन्दिकी जीता था, एक खुसाल जिन्दिकी जीता था, उन टोटकों को जानना चाहते हैं, तो आप वीडियो को अंता तक देखें और कमेंट बॉक्स में एक बार जय बजरन बली अवश्य लिख दें दोस्तों आज की वीडियो में हम लोंग के बारे में बात करेंगे लोंग से वह उपाय बताएंगे आपको करने के लिए जैसे करने से आप अपने सभी सपनों को पूरा कर सकत करने हैं आप अपने किस्मत को बदलने का जिएवन से चलिए जाएंगा जो मुश्किल घर में में कुंडली मार कर बैठ गयी है यह कब दूर होंगी तो दोस्तों बस वह वक्त आ चुका है आप वीडियो और पूरी देखनी है और इन उपायों को करके आप भी अपने जिव होते हुए देख सकते हैं बस जरूरत है कि आप इन उपायों को पूरे विश्वास के साथ करें दोस्तों कई बार ऐसा होता है जब आप अपने घर में पॉजिटिव एनरजी फील नहीं करते हैं यानि कि सकाराजमक उर्जा फील नहीं करते हैं मैसूस नहीं करते हैं ऐसे में का माहौल बहुत ही खराब हो जाता है घर में कलेश और असांती फैल जाती है और धन आने के सभी मार रुख जाते हैं घर की तरक्की रुख जाती है दोस्तों अगर आपके साथ भी ऐसा ही हो रहा है तो आप इस वीडियो में बताए गए इस उपाय को एक बार अवश्य करे इसके लिए आप दो लॉंग ले ले और एक कपूर की टिकिया ले और साथ ही एक इलाइची लेकर उसके सभी दाने निकाल ले उस इलाइची में जितने भी दाने निकले उन सभी दानों को निकाल ले और उस कपूर की टिकिया के ऊपर रखकर उन लॉंग को और इलाइची क गर में से और आपके जीवन में से सभी नकारतमक उर्जया दूर हो जाएगी और आप तुरंथी एक सकारतमक उर्जया का अनुभव करेंगे। इसके अलावा दोस्तों व्यक्ति के जीवन में आदी से ज़्यादा परिशानिया तो राहू केतु फैलाते हैं। दियां दोस्तों अगर राहू केतु अगर आपकी कुंडली में गलत स्थिती में बैट जाए तो आपका सर्वनास कर देते हैं। इसलिए राहू केतु और साथ इस सनी को अनुकूल बनाने के लिए आज हम आपको एक लोंग का ऐसा ही उपाय बताने वाले हैं। तो अगर आपके कुंडली में राहू केतु असूब इस्तिती में बैटे हैं, असूब योग बना रहे हैं और आपको परेशान कर रहे हैं, आपकी तरक्की को रोक रहे हैं, आपकी तरक्की में बादा बन रहे हैं, तो आज के बाद ये सभी समस्याय खतम हो जाएगी। दोस्तों अगर आपकी कुंडली में भी राहू गलत स्थिती में है तो वह सही हो जाएगा और अगर नहीं है तो भी आपको उतना ही फाइदा देखने को मिलेगा इसके लिए वो करना क्या है कि आपको पांच लोंग अपने तक्ये के नीचे रख करके सो जाना है और अगले द और भोले नात से प्रार्पना करे कि मेरे उपर से और मेरी कुंडली में से मेरे परिवार में से जिस किसी के भी जीवन में राहू, केतु और सनी का दुष्प्रवाव है वे समाप्त हो जाए दोस्तों आप यकीन मानिए कि आपके घर में खुचियां ही खुचियां बर आते हैं कि आपके जिन्दगी में इतना पैसा आए कि आपको कभी भी किसी के आगे हाथ फैलाने की जरूरत ना रहे बलकि आप रखते रखते समालना आपके लिए मुश्केल हो जाए इतना धन अगर आपने जिन्दगी में चाहते हैं तो आज किस वीडियो में हम आपको एक बहुती चबर्दस उपाय वताने वाले हैं दोस्तों अपने घर में धन की आवक को हमेशा बनाए रखने के लिए और धन की बड़ोत्री के लिए आप क्या कर सकते हैं इसके लिए आप पांच लोंग लेकर और तीन कपूर की टिक्या ले अब उन पांच लोंग को खोल लेंगे अब उन सभी दानों को खटा करके थोड़ा थोड़ा हर एक कपूर के उपर रख दीजिए और तीन लोंग लेकर अपने सिर पर से उल्टा गुमा लीजिए यानि गडिक जिस दिसा में घूमती है उसके विपरी दिसा में एक बार उसे घूमा लेने के बाद उन ती लोंग को भी उन कपूर पर रख दीजिए और जो पहले आपने पांच लोंग ली थी उन्हें अपने पास ही रखिए अब आप इन तीनों कपूर को जला कर अपने घर में चारों तरफ घुमा दे और जब पूरा घून जाए तो अपने घर के पूरों दिशा की और अपने ब existential वाले लोटे में डाल करके अपने घर में पूरे घर में चिड़काव करने और बचे हुँगो जल को अपने घर के मुख दरवाजे पर डाल दे और पांच लोंग को अपने मुख दरवाजे पर गर के अंदर देखते हुए अपने पीट के पीछे फेंग दे, मतलब कि आप जैसे अपने घर में अंदर प्रवेश कर रहे हो, इस परकार से खड़े हो जाए, घर के अंदर प्रवेश करते हुए, पीछे की और अब उन पांस लोग को जो अपने हाथ में रखी थी, उन्हें दोस्तों, आप किस बात का ध्यान रखना है कि आपको पीछे मुड़ कर नहीं देखना, वरना आपको दुरवाग है, कभी भी आपको पीछा नहीं छोड़ेगा, और अपने दरवाजा आप बिना पीछे मुड़े देखे ही, उसे बंद करके अपने घर में प्रवेश कर ले और अगले दिन की सुभा या फिर कम से कम एक घंटा बीच जाए, उसके बाद ही घर से कहीं बाहर जाए, वरना बिलकुल भी बाहर ना जाए और बाहर की ओर देखें भी नहीं, दोस्तों मातर इस्तना सा उपाय कर लीजिए, और आपके जीवन में कभी भी पैसों की तंगी आपको नहीं होगी, दोस्तों कभी-कभी हमारे जीवन नर्ख बन जाता है हमारे शत्रूओं की बज़े से, इसलिए आज की वीडियो में हम आपको आपके शत्रूओं से चुटकारा प्रावत करने के लिए भी लोग का एक जबर्दा सुपाय बताने वाले हैं, दोस्तों को करना क्या है, कि आप किसी भी तिनी सुपाय को करिए, बस आपको साथ बार बजरंग बार का पाट करना है, और हनुमान जी को लड़ूं का भोग लगाना है, और साथ में पांच लोग, जहां भी आप बैठ करके हनुमान जी के लिए बजरंग बार का पाट कर रहे हैं, वहा पांच लॉंग को रख करके अपने पूजा के स्थान में ही जाविया पूजा कर रहे हैं हुई बैटे बैटे से जला दीजिए और अपने सत्रूम विजयक प्राप्त करने के लिए हनमान जी से प्रार्थना करते हुए आप ये कारे कर दीजिए मानत आता है कि इस उपाय को कर करने से समस्त्रूम पर विजय प्राप्त हो जाती है तो दोस्तों आज की वीडियो में के वाले इतना ही कल फिर आपसे मुलाकात होगी एक और नई वीडियो के साथ तब तक के लिए दे में जाज़े धन्यवाद कमेंट बॉक्स में लिखें जाए बजरंग बली